हाय, होप सो आप सब बहुत अच्छे होंगे। एंड मेरे एक न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। मेरे पास बहुत सारे बच्चों के डाउट्स आ रहे थे कि सर मैं फॉर्म में ट्रेनिंग करूँ, कंपनी में ट्रेनिंग करूँ, क्या अच्छा रहेगा मेरे लिए, क्या बुरा रहेगा, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। सो इस वीडियो में सारे डाउट्स जो आपके दिमाग में आ रहे हैं वो क्लियर कर दूंगा मैं। मैंने एक प्रेजेंटेशन बना लिया आपके लिए। ट्रेनिंग में आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप फॉर्म में ट्रेनिंग कर सकते हो या फिर आप कंपनी में ट्रेनिंग कर सकते हो, राइट। अगर आप फॉर्म में ट्रेनिंग करने जाते हो तो उसके क्या क्या एडवांटेज है आपके लिए और क्या डिसएडवांटेज है। एडवांटेज क्या है, you will learn GST, income tax, cost audit, मतलब जो भी सीएमए का स्कोप है in practice you will learn there, scope of practice, how to make a client. Because जब आप फॉर्म में ट्रेनिंग करते हो आपको क्लाइंट लोकेशंस पे जाना होता है ऑडिट पर्पज़ के लिए। सो आपके खुद के भी कुछ क्लाइंट्स बन जाते हैं एंड आपको एटमॉस्फेयर मालूम चल जाता है किस तरीके से क्लाइंट्स बनाए जाते हैं। You will learn how to handle work pressure, because firm में वर्क प्रेशर ज़्यादा होता है as compare to corporate. So आप वर्क प्रेशर भी हैंडल करना सीख जाते हो अगर आप फॉर्म में ट्रेनिंग करने जाते हो। अब इसका डिसएडवांटेज क्या है, अगर मैं डिसएडवांटेज की बात करूँ तो लेस टाइम फॉर स्टडी। अगर आप फॉर्म में ट्रेनिंग करने जाते हो तो आपके पास मंडे टू सैटरडे आपकी ऑफिस होगी, सुबह नौ बजे से शाम के छः बजे तक ऑफिस टाइमिंग होगा एंड ड्यूरिंग द क्लोज सात आठ भी बज सकते हैं। तो आप स्टडी के ऊपर फोकस नहीं कर पाओगे। सेकंड डिसएडवांटेज क्या है, लो स्टाइफन। सीएमए फॉर्म की जो स्टाइफंड होती है वो टू थाउजेंड से लेके फोर टू फाइव थाउजेंड से ज़्यादा नहीं होती है, तो आपको एक कम स्टाइफंड मिलेगा अगर आप फॉर्म में जाते हो। सेकंड थिंग हाई वर्कलोड, ये भी एक डिसएडवांटेज है बिकॉज आपको यहाँ पे काम का प्रेशर बहुत ज़्यादा होगा। सो ये एक डिसएडवांटेज आप बोल सकते हो। इसके अलावा भी कुछ और हो सकता है, मुझे जितना मेरे दिमाग में आया उस अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे मेंशन किया। अब देखो, अगर आप कॉर्पोरेट को अगर आप चूज करते हो तो यहाँ पे आपको क्या-क्या डिसएडवांटेज का सामना करना पड़ेगा और क्या एडवांटेज है। फर्स्ट थिंग, अगर आप किसी कंपनी में जाते हो ट्रेनिंग करने के लिए तो आपके पास मोर टाइम फॉर स्टडी है, आपके पास सफिशिएंट टाइम होगा because Monday to Friday office होता है, सैटरडे संडे ऑफ होता है। So you have a sufficient time for your study. Less workload, corporate में क्या होता है, स्पेसिफिक एरिया होता है, इसलिए आपके पास वर्कलोड कम होता है। हाई स्टाइफन, आपको स्टाइफन अगर फॉर्म्स देखो तो काफ़ी हाई होता है, यहाँ टेन थाउजेंड से लेके आप ट्वेंटी टू थाउजेंड तक की आप स्टाइफन अर्न कर सकते हो। सो अगर आप फाइनेंशियली वीक हो तो आपको कॉर्पोरेट एक अच्छा स्टाइफन दे सकता है जिससे आप अपनी फाइनल की स्टडी कर सकते हो एंड आपकी लिविंग एक्सपेंसेस भी निकल जाएगी। You will learn corporate culture. देखो फॉर्म का कल्चर एक डिफरेंट होता है और कॉर्पोरेट का कल्चर डिफरेंट होता है, वे ऑफ वर्किंग अलग-अलग होती है, तो आप यहाँ पे कॉर्पोरेट वर्ल्ड कल्चर को आप सीखोगे। डिसएडवांटेज क्या लगता है मेरे को, यहाँ पे बस एक ही डिसएडवांटेज लगता है, you will learn limited work. Corporate में क्या होता है, लिमिटेड वर्क आपको सिखाया जाता है, एक पार्टिकुलर सेक्टर में पार्टिकुलर डिवीजन का आप काम सीखते हो, सो एक लिमिटेड वर्क है।
अब बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर मैं फर्म चूज करूँ या कॉर्पोरेट चूज करूँ। सो कौन सा आपके लिए अच्छा रहेगा ये आपको डिसाइड करना है। If you want to start your own practice, अगर आप फ्यूचर में चाहते हो कि हाँ मैं सीएमए बनने के बाद मैं खुद की अपनी फर्म इस्टेब्लिश करूँ एंड मैं खुद से अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट करूँ, तो आपको फर्म ज्वाइन करना चाहिए। हाँ, लेकिन अगर आपका फ्यूचर का नहीं है कि हाँ मुझे फ्यूचर में जॉब करना है, तो आई थिंक आप कॉर्पोरेट के साथ आपको जाना चाहिए। कॉर्पोरेट आपको एक बेस्ट ऑप्शन देगा, कॉर्पोरेट कल्चर देगा। मुझे जहाँ तक मेरा अंडरस्टैंडिंग है उस अकॉर्डिंग आपको कॉर्पोरेट को ज्वाइन करना चाहिए। होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। Thanks, bye, take care, best of luck.